क्या आप अपने पति को डांटते हुए कमजोरी महसूस करती हैं? तो आपको चाहिए दहाड़ चौवालीस। विटामिनों से भरपूर शेरनी के दांतों का बना हुआ दहाड़ चौवालीस। पत्नियों की दहाड़, पतियों में मचे हाहाकार। दहाड़ चौवालीस।
Bhatti साहब, जो सेहत लोगों की पुराने जमाने में हुआ करती थी वो आजकल कहाँ।
बिल्कुल यार, मुझे याद है शादी से पहले तू लड़कियों के पीछे भागता फिरता था, लेकिन तुझे कभी थकावट नहीं हुई। और आज तुझे अपनी बीवी के साथ बाजार में चार कदम घूमना पड़ जाए तो तेरे माथे पर ठंडे पसीने आ जाते हैं।
अब, अब डॉक्टर ने आपको भी तो लिख के दिया है ना Bhatti साहब कि अगर अपना ब्लड प्रेशर ठीक रखना है तो महीने में कम से कम चार दिन अपनी बीवी को मायके जरूर भेजा करें।
बस जी, दवा दारू और डॉक्टरों का ही सहारा है।
Bhatti साहब, अगर आप कहीं मेरा नाश्ता देख लेना, नाश्ते में एक सूखा टोस्ट, चाय, दो तीन तरह की गोलियां, छह सात तरह के कैप्सूल और कम से कम एक आध हेल्थ टॉनिक तो रहता ही है।
बुरा लगता है देखने में, बुरा लगता है ये।
बुरा तो लगता है पर मैं करूं क्या?
हम तो जितनी भी दवाइयां होती हैं उन्हें आटे में गूंद कर उसके पराठे बना लेते हैं। देखने वाला सोचता है यार बड़ा तंदुरुस्त है यार, एक भी दवाई नहीं खाता।
लो, ये क्या बात हुई Bhatti साहब, आजकल तो दवाइयां दिखा दिखा कर खानी चाहिए, क्योंकि जो बगैर दवाई के ठीक हो जाए लोग उसे ओल्ड फैशन समझते हैं।
हाँ, तभी मैंने देखा है कई औरतें ना मौका ढूंढ रही होती हैं कि किस तरह अपनी लेटेस्ट बीमारी के बारे में शो ऑफ करें।
क्या बताऊं मिसेस Bhatti, कल मैं डॉक्टर जैन के पास गई। His treatment is so expensive, you know. पाँच सौ रुपए तो उनकी फीस है।
Five hundred rupees for a single visit?
Yeah, but I don't go to cheapy doctors. After all मेरा भी स्टेटस है सोसाइटी में।
वैसे सस्ते और महंगे डॉक्टरों में काफी फर्क होता है।
Lot of difference yeah. You go to some cheapy doctor, he'll tell you आपको गैस है, पेट खराब है। I don't like such cheap बीमारीज। One doesn't feel like discussing with friends. मुझे गैस है, खट्टे डकार आते हैं, अफारा हो जाता है। How cheap ना।
डॉक्टर जैन ने क्या कहा?
डॉक्टर जैन ने मेरा सारा चेकअप किया और फिर बताया कि मुझे स्पॉन्डिलाइटिस है।
स्पॉन्डिलाइटिस?
तुम नहीं समझोगी, ये हाई सोसाइटी की बीमारी है ना।
ये तो मेरी आंटी को भी है, उन्हें तो कॉलर भी लगा हुआ है और उनका जो प्रिंटेड कॉलर उनकी प्लेन साड़ी के साथ इतना बढ़िया लगता है, just can't tell you.
Printed collar?
हाँ, उन्होंने स्पेशली बनवाया है।
How odd.
Doctor साहब, डॉक्टर साहब, मेरी आंखें बहुत दुख रही है, मैं क्या करूं?
भाई करना क्या है, आप लोग आंखों का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते, पढ़े लिखे अनपढ़ हैं आप। आप लोगों ने कभी आंखों की कसरत की है?
डॉक्टर साहब, कसरत की वजह से ही तो इनकी आंखें खराब हुई हैं।
कसरत? ऐसी कौन सी कसरत है जिनकी वजह से इनकी आंखें खराब हो गई?
वही जो टेलीविजन पर लड़कियां करती हैं।
बिना पलक झपके कई घंटे लगातार टेलीविजन देखते रहते हैं।
डॉक्टर साहब क्या बताऊं, मेरा वजन इतना बढ़ गया है कि दो कदम चलने के बाद थक जाती हूँ। थोड़ा सा चलने के बाद बैठना पड़ता है, सांस फूल जाती है और चला नहीं जाता।
देखिए मैडम, वेट एक ऐसी चीज़ है जिसे कम करने के लिए एक एक कैलोरी का ध्यान रखना पड़ता है।
हाँ।
खैर फिलहाल आप ये दस शीशियाँ ले जाएं, इनमें एक एक कैप्सूल है और रोज़ पानी के साथ खा लें।
कैप्सूल? पर डॉक्टर साहब मैंने तो सुना है कि वजन कम करने के लिए कैप्सूल्स खाने ही नहीं चाहिए।
कैप्सूल तो है ही खाली, लेकिन शीशियाँ इतनी टाइट हैं कि हर शीशी खोलने के लिए कम से कम आपकी एक सौ बीस कैलोरीज लग जाएंगी।
क्या?
हेलो डॉक्टर साहब।
हाँ जी हाँ जी बोल रहा हूँ।
देखिए मेरे बेटे ने दो चवन्नियां, एक अठन्नी और पांच छह सिक्के दस दस पैसे के निकल लिए हैं। प्लीज आप जल्दी आ जाएं।
आप ये नंबर नोट करें, double three one eight five eight seven. ये लोग एक्सपर्ट हैं पैसा निकालने में, एक एक पैसा निकाल लेंगे।
ये किस हॉस्पिटल का नंबर है?
हॉस्पिटल का नहीं, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का नंबर है।
मंजू, क्या हुआ? मैंने सुना तेरी तबीयत ठीक नहीं है, सोचा तेरा हाल पूछते आऊं।
हाँ हाँ, बस जरा सर्दी लग गई थी इसलिए बिस्तर पर लेटना पड़ा।
सर्दी से तो बच के रहना चाहिए। कल पता क्या हुआ, मैं बिना स्वेटर पहने सब्जी लेने चली गई। बस इतनी छींकें आई, इतनी छींकें आई, खांसी, गला खराब, जुकाम। थर्मामीटर लगाया तो हल्का सा बुखार भी था। सारा बदन टूटना शुरू हो गया। तो अपना हाथ मेरे माथे पे रख के तो देख, अभी भी तप रहा है ना। इसके बाद पता क्या हुआ, मैं डॉक्टर के पास गई। डॉक्टर ने कहा अपना गला दिखाओ। मैंने अपना मुंह खोला, मैंने कहा आ।
ठहरो ठहरो ठहरो,
क्यों, क्या हुआ,
ऐसे करो तुम बिस्तर पर लेट जाओ, मैं कुर्सी पर बैठ जाती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है तुम मेरा हाल पूछने नहीं अपना हाल सुनाने आई हो।
क्यों?
अब आपके सामने पेश है हेल्थ क्विज।
तंदुरुस्ती की रक्षा करता है डॉक्टर रॉय, डॉक्टर रॉय है।
वो भी आप लोग क्या कर रहे हैं? आप लोग माहौल खराब कर रहे हैं। ये अंताक्षरी नहीं है, क्विज है, क्विज।
Okay okay okay.
भाई और बहनों, हमेशा की तरह हमारे क्विज में दो टीमें हैं, समझदारों की और बेवकूफों की। तो सबसे पहले हम समझदारों को एक सवाल पूछेंगे। समझदार डॉक्टर की निशानी क्या है?
उसने सफेद कोट पहना हुआ हो और उसके पास स्टेथोस्कोप वगैरह वगैरह।
बस रहने दे, रहने दे।
हाँ बेवकूफ,
जी समझदार डॉक्टर वही है जो ऑपरेशन से पहले और ऑपरेशन के बाद अपनी सारी कैंचियां गिन ले।
बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल ठीक है। और दूसरा सवाल एक बार फिर बेवकूफों की टीम के लिए, अगर कोई पेशेंट अगर कोई पेशेंट बिना बीमारी बताए हंसते हंसते अपना पर्स खोलने लगे तो आप क्या अंदाजा लगाएंगे?
इससे यही पता लगता है जी कि वो सिर्फ झूठा मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाने आया है।
बिल्कुल ठीक, दाद देनी पड़ेगी आपकी बेवकूफी की। और अब बारी फिर है समझदारों की। कोई आदमी चेकअप के लिए किसी डॉक्टर के पास आता है, अगर चेकअप करने के बाद डॉक्टर को यह पता चल जाए कि उसे कोई बीमारी नहीं, सिर्फ वहम है, तो एक इंटेलिजेंट डॉक्टर क्या करेगा?
तसल्ली दे के मरीज को घर भेज देगा।
बहुत ही बेहुदा जवाब दिया आपने, बहुत ही घटिया। हाँ जी बेवकूफ,
डॉक्टर को चाहिए मरीज का बेधड़क होके लंबा इलाज करे।
बिल्कुल सही, दुरुस्त। इसी के साथ बेवकूफों की टीम जीत गई। इनाम जाता है समझदारों को, और समझदारों को दी जाती है एक स्पेशल बॉटल ब्रेन टॉनिक की। जुबान दिखाओ, तो मेरा मतलब आ करो।
हाँ?
और भाई गाना नहीं गाना, आ करो, वैसे आ करो।
आ, आ,
और भाई फिर गाना
डॉक्टर साहब, हम संगीतकार हूं, बिना लय के आ नहीं कर सकता हूं।
तो आ रहने दें आप, आप अपनी आंखें दिखाएं, ये बाईं आंख दिखाएं आप अपनी।
मगर डॉक्टर साहब ये
डॉक्टर मैं हूं, हैं? ओह, आपकी बाईं आंख से तो यूं लगता है कि आपको एनीमिया है, खून की कमी है, ओह जॉन्डिस है।
हाँ? अब डॉक्टर साहब,
मुझे तो यूं लगता है कि लिवर प्रॉब्लम भी हो सकती है।
अब
भाई आपकी बाईं आंख से तो यूं लग रहा है कि बी पी और शुगर भी चेक करना पड़ेगा।
डॉक्टर साहब आप कृपया हमारी दाईं आंख देखिए, क्योंकि हमारी बाईं आंख पत्थर की है। शुक्र है भगवान का कि इनकी जान बच गई।
बस जी यूं समझिए डॉक्टर Bhatti ने इनकी जान बचा ली। पहले डॉक्टर कुलकर्णी को घर बुलाया, उन्होंने एक इंजेक्शन दिया और इनको दिखाई देना बंद हो गया।
हम्म हम्म इन्हें तो अभी भी दिखाई नहीं दे रहा।
नहीं नहीं, ये तो आपको करके दिखा रहे हैं कि क्या हुआ।
देखिए इसकी कोई जरूरत नहीं है, आप सिर्फ ये बताइए आगे क्या हुआ।
फिर डॉक्टर अग्रवाल को घर बुलाया, उन्होंने एक इंजेक्शन दिया और इनकी सांस फूलनी शुरू हो गई।
हाँ, ओ इनकी सांस तो अभी भी फूल रही है।
नहीं नहीं, ये तो दिखा रहे हैं कि इनकी सांस कैसे फूल गई थी।
देखिए, इसकी कोई जरूरत नहीं है, आप सिर्फ ये बताइए कि जान कैसे बची।
बस जी, फिर सब घबरा गए। घबरा कर डॉक्टर Bhatti को फोन किया।
ओह, यानी अल्टीमेटली डॉक्टर Bhatti की दवाई से आराम आया।
नहीं जी, ये तो किस्मत अच्छी थी, डॉक्टर Bhatti घर पर नहीं मिले और इनकी जान बच गई।
उड़ती चिड़िया पिंजरे में बंद कर ली मैंने एक लड़की बस।
लगता है आपके डॉक्टर भाई को कोई लड़की पसंद आ ही गई।
Thank God, बीसियों रिश्ते देखने के बाद कल इसका दिल एक लड़की पर आ ही गया।
डॉक्टर भाई हैं, चुन कर वाइफ लाएंगे। कोई फोटो वोटो हमें भी तो दिखाओ।
फोटो तो इसने खुद नहीं देखी, इसे तो लड़के के पर्टिकुलर्स ही बड़े पसंद आए।
अच्छा, क्या पर्टिकुलर्स है?
Particulars, haemoglobin sixteen, fasting sugar one twenty, R B C count five million, B P one twenty by eighty और कोलेस्ट्रॉल वन फिफ्टी टू।
और इसके अलावा ई सी जी और एक्सरे की रिपोर्ट बहुत बढ़िया है।
भाई साहब, भाई साहब, क्या बात, तबीयत खराब है?
अरे बेटे साहब, दरअसल उड़ती उड़ती खबर मिली है कि खांसी का सीजन आने वाला, इसलिए मैं खांसी की प्रैक्टिस कर रहा था।
अरे बोलू,
क्या बात है ताऊ?
बात सुन भाई, यार सुबह सुबह तू बैग ठा के कित जा रहा है?
अरे ताऊ, हेल्थ क्लब जा रहा हूँ।
बात सुन, यो हेल्थ क्लब के है? कोई डॉक्टरों का क्लब है के?
अरे नहीं ताऊ, नहीं समझे ना।
अच्छा अच्छा, अरे समझ गया, मरीजों का क्लब होगा, वहां सारे मरीज इकट्ठे बैठ के खांसते होंगे और आए आए करते होंगे।
अरे ताऊ, वहां लोग वो जाते हैं जिनकी हेल्थ यानी कि सेहत बिल्कुल ठीक हो।
अरे बोले, जिनकी सेहत ठीक हो उन्हें वहां वक्त बर्बाद करने का क्या फायदा भाई?
ताऊ, ताकि सेहत बरकरार रहे। हेल्थ क्लब वाले ना आठ दस हजार रुपया लेते हैं कसरत करवाने का।
बात सुन, जो आठ दस हजार फूकन का क्या फायदा, तू घर में ही दंड पेल लिया कर।
ताऊ ताऊ ताऊ, वहां कसरत मशीनों से होती है।
ओ, अरे बात सुन, कसरत ने करनी है कि वो मशीना ने करनी है भाई?
ताऊ, कसरत तो मैंने करनी है, पर वहां तो कुछ खास किस्म की मशीनें होती हैं।
अच्छा अच्छा, चल भाई, देखो तेरी मैं दंड पेल मशीन है।
चल दिखाए। चल फिर क्या देखे।
चल।
तो यो साइकिल से इससे टांगा की ताकत बढ़ा।
अरे बस मेरे बेटे, मैं समझ गया कि यो एक्सरसाइज तेरे किस काम आवेगी।
तो यो रोइंग एक्सरसाइज है, इससे शायद लगता है पीठ में ताकत आती है। यो देखता हूं।
अरे समझ गया छोरे, यो एक्सरसाइज भी तेरे घणे काम की है।
ताऊ इसे फ्रंट पुली कहते हैं, अब फायदा खुद सोच ले। ताऊ ये स्टीम बाथ से।
अच्छा अच्छा छोरे, समझ गया।
ईब समझे ताऊ?
अरे सब कुछ अपनी आंखों तो देख लिया।
ये देखा कितना फायदा हुआ।
भाई घणे फायदे हैं, अगर पढ़ लिख कर भी तने नौकरी ना मिली तो मेहनत मजदूरी करके चार पीसे तो तू कमा ही सकता है।
डॉक्टर साहब क्या बात, बड़े उदास दिखाई दे रहे हो, दाढ़ी बढ़ाई हुई है, ब्लेड महंगे हो गए?
कुछ नहीं।
नहीं नहीं कुछ तो है।
नहीं वैसे ही।
नहीं नहीं वैसे क्या आप मेरे मेरे से कुछ छिपा रहे हैं?
अब आपसे क्या छुपाना, दरअसल मेरा एक लड़की से इश्क हो गया है।
भाई आपका किसी लड़की से इश्क हो जाए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मम्मा मेरा मतलब कि लड़की को भी तो आपसे इश्क होना चाहिए ना,
लड़की तो मुझ पे मरती है जी, शादी के लिए तैयार बैठी है।
तो फिर प्रॉब्लम क्या है?
उससे शादी करके मेरा हर महीने दो ढाई हजार रुपए का नुकसान है, नेट लॉस।
वो कैसे?
एक्चुअली वो मेरी रेगुलर पेशेंट है।
Bhatti साहब, भाई सुना आपने पार्ट टाइम होम्योपैथी की प्रैक्टिस शुरू कर ली है।
<laughs> बस मैंने सोचा मेरा टाइम पास हो जाएगा, मरीजों का शौक पूरा हो जाएगा।
शौक?
दरअसल मेरे पास मरीज ही ऐसे आते हैं जिन्होंने अपना शौकिया इलाज करवाना हो। आपने ये बोर्ड नहीं पढ़ा? यहाँ हर बीमारी का शौकिया इलाज किया जाता है।
ओ, मैंने सोचा आपने लिखा है यहाँ हर बीमारी का शर्तिया इलाज किया जाता है।
लगता है तुम्हारी नजर काफी कमजोर है।
नहीं जी, नजर तो ठीक है, बस जरा hindi कमजोर है।
hindi की कोई बात नहीं, hindi तो किसी से भी पढ़वाई जा सकती है। ये बताओ कि तुम्हारी सेहत कैसी है?
सेहत बिल्कुल ठीक है जी।
ये कैसे हो सकता है? नहीं, मेरा मतलब तुम मेरे दोस्त हो यार, मेरे एक्सपीरियंस का फायदा उठाओ। मैंने बड़ी डीप स्टडी की है होम्योपैथी में।
मैं चलता हूँ।
हाँ और बैठो यार, कुर्सी नजदीक करो, इधर करो। क्या बात है। देखो आजकल हर एक को कोई ना कोई बीमारी होती है, तुम्हें भी छोटी मोटी बीमारी जरूर होगी।
हाँ, सिर दर्द हो जाता है कभी कभी।
हाँ वेरी गुड। सिरदर्द का तो हमारी होम्योपैथी में बड़ा जबरदस्त इलाज है, हम यूं ठीक कर देंगे। ये बताओ अब हो रहा है?
नहीं, अब तो नहीं हो रहा।
नहीं हो रहा, कोई बात नहीं। जब होता है ये दोपहर से पहले होता है या दोपहर के बाद होता है?
दोपहर के बाद।
दोपहर के बाद। अच्छा, धूप में होता है या छांव में होता है?
धूप में भी, छांव में भी।
दर्द सर के बाईं तरफ होता है या दाईं तरफ?
जी, बाईं तरफ होता है मेरा ख्याल।
ख्याल नहीं, सोच कर बताओ।
हाँ जी, बाईं तरफ ही होता है।
ये खाना खाने के बाद होता है या खाना खाने से पहले?
खाना खाने के बाद।
शोर से होता है या शांति से?
भाई शोर से होता है।
लेटने से फर्क पड़ता है या बैठने से?
जब शुरू हो जाता है ना, कोई फर्क नहीं पड़ता।
जब आप लेटते हैं तो तकिया सर के ऊपर लेते हैं या नीचे?
ओ, एक नीचे ले लेता हूँ, एक ऊपर।
तकिया फोम का होता है या कॉटन का?
ओ, कॉटन का भी, कॉटन का।
अच्छा, तो ये सोच समझ कर बताओ।
ओ डॉक्टर साहब बस।
क्यों, क्या हुआ?
वो पहले सिर दर्द नहीं हो रहा था, अब शुरू हो गया।
अरे वाह प्रेम जी, कितनी खुशी की बात है कि आप मुझे घर पर ही मिल गए। अब आपसे बातचीत करके मैं आराम से दो तीन घंटे यहां बिता सकता हूं।
माफ करना, अभी तो मैं बेटे को लेकर डॉक्टर के पास जा रहा हूं। आप फिर किसी दिन आ जाना मेरा टाइम बर्बाद करने।
कोई बात नहीं प्रेम जी, मैं आपके नौकर के साथ बैठकर तीन चार घंटे गपशप मार लूंगा। वैसे आप बेटे को डॉक्टर के पास क्यों लेकर जा रहे हैं?
यार दो दो तीन तीन घंटे रोज खेलता रहता है, लेकिन ससुरे की सेहत ही नहीं बनती।
दो दो तीन तीन घंटे खेलता है फिर भी इसकी सेहत नहीं बनती। इसको तो फिजिकली फिट होना चाहिए। बेटे कौन सी गेम खेलता है तू?
Uncle tennis.
Tennis कहाँ खेलता है?
अंकल घर में ही खेलता हूँ।
घर में खेलता है?
अंकल इस वीडियो गेम पे।
हाँ?
गाता रहे मेरा दिल, तू ही मेरी मन।
शर्मा जी क्या हालचाल है? भाई कोई नाराजगी है यार? हाल ही पूछा, कोई गाली तो नहीं दी?
दरअसल बात यह है डॉक्टर जी, आपकी रेपुटेशन बहुत वीक है, मतलब खराब है।
वीक?
अगर मैंने गलती से भी अपना हाल बता दिया ना तो आपने सौ रुपए फीस मांग लेनी है।
स्पॉन्डिलाइटिस, आर्थराइटिस, गैस्ट्रोएंटराइटिस या फिर साइनोसाइटिस। आंख दर्द, कभी कान दर्द, कभी टांग दर्द, कभी हाय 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 हाय, क्या क्या करूं मैं मेंशन। खाने पीने रहन सहन ने कर दी है FULL TENSION, FULL TENSION, हाँ full tension, full tension. E C G, E E G, B P high, B P low, CAT scanning, ultrasound या एको। खाऊं जो मिठाई, रसगुल्ला या बर्फी कहते,
शुगर हो जाएगी भाई, शुगर हो जाएगी,
पराठा या अंडा जो खाऊं टिक्की समोसा कहते,
कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा।
चिकन टिक्का या फिश फ्राई, चिकन टिक्का या फिश फ्राई करेंगे हाइपरटेंशन। डॉक्टर की एडवाइस ने यारो कर दी है FULL TENSION, FULL TENSION, हाँ FULL TENSION. नेता को भी, जनता को भी, राजा को, भिखारी को, डॉक्टर को, रोगी को, सूफी को, शराबी को।
Full tension, full tension, full tension, full tension.
बड़े को भी, छोटे को भी, पतले को, मोटे को, खरे को, खोटे को, लंबे को, नाटे को।
Full tension, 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 full tension.